ओके, तो अब हम कंटिन्यू करेंगे हमारा नेक्स्ट टॉपिक Computer Graphics का। हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था कि वीडियो डिस्प्ले डिवाइसेस, इसमें हमने पढ़ा था रिफ्रेश CRT। अब इसी में ही आज पढ़ने वाले हैं हम Random Scan Display और Raster Scan Display। यहाँ पर सिस्टम भी है जो मैंने बताया था लास्ट लेक्चर में कि ये सिस्टम अलग होता है और डिस्प्ले अलग होता है, तो एग्ज़ाम में कंफ्यूज होना नहीं है कि सिस्टम क्या है और डिस्प्ले क्या है। अगर डिस्प्ले पूछा तो डिस्प्ले बताना है, अगर सिस्टम पूछा डिस्प्ले एक्सप्लेन करना है। तो फर्स्ट डिस्प्ले है Raster Scan Display। अब जैसे हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था रिफ्रेश CRT में कि किस तरह से वो one by one spot create करता है। फॉर एग्जांपल मेरा ये मॉनिटर है, तो अगर मुझे यहाँ पे कुछ इमेज स्पॉट क्रिएट करना है तो मुझे उसके लिए पहले इस तरह से one by one, one by one line को उसको स्क्रीन करना पड़ेगा, उसको स्वैप करना पड़ेगा। उसके बाद में जहाँ पे ड्रॉ करना है वहाँ पे मुझे इलेक्ट्रॉन की बीम को पेनिट्रेट या फेड करना पड़ेगा, उसे इंटेंसिटी बढ़ाना पड़ेगा। तब यहाँ पर वो एक वाइट स्पॉट क्रिएट करेगा, फिर कंटिन्यू कंटिन्यू करते रहेगा ऐसा। तो इस तरह से Raster Scan Display काम करता है। तो जो मोस्ट कॉमन डिवाइस है हमारा, जो हम यूज़ करते हैं, घर पे यूज़ करते हैं, जो पुराने ज़माने में थे, अभी तो एलईडी और CRT आ गया है। तो पुराने वाले C R, refresh CRT में हम उसको Raster Scan Display use करते थे, वहाँ पे सेम इसी टेक्निक का यूज़ करते थे वो। तो उसमें होता क्या है कि electron beam वो स्क्रीन से स्वैप करती है, जैसे यहाँ पे दिखा रहा है कि टॉप से स्टार्ट करेंगे, बाद में फिर वन बाय वन उस स्क्रीन के एंड में जाएँगे, फिर नीचे आएँगे, फिर नेक्स्ट वाले लाइन को स्क्रैप करेंगे, फिर और नीचे आएँगे। इस तरह से वो एंड तक जाता है, यहाँ तक आखिरी वाले लाइन तक। उसके बाद में दोबारा से फिर उसी लाइन से स्टार्ट करता है बिगिनिंग से, फिर वो कंटिन्यू करता है अपना रिपीटेशन यहाँ पे। तो यही काम होता है Raster Scan Display में। और जहाँ पर मुझे कुछ इमेज ड्रॉ करना है वहाँ पर मैं इंटेंसिटी बढ़ा दूँगा, जिससे वो एक वाइट स्पॉट क्रिएट कर देगा। यहाँ पे इमेज में एक्सप्लेन किया है किस तरह से ये होता है। तो अब मुझे कोई इमेज ड्रॉ करना है Raster Scan Display में, तो मुझे उससे कहीं स्टोर करना पड़ेगा। तो उस मेमोरी का, उस मेमोरी को कहते हैं हम लोग रिफ्रेश बफर और फ्रेम बफर। फ्रेम बफर हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं Raster Scan Display में। और हर एक पिक्सल जो फ्रेम बफर के अंदर रहता है उसे हम पिक्सल कहते हैं या स्मॉल में पेल कहते हैं। तो Raster Scan Display से हम कोई अच्छी रियलिस्टिक डिस्प्ले, जैसे कि किसी ह्यूमन का फेस हो गया या फिर कोई ट्री हो गया, नेचर का व्यू हो गया, हम उसे ड्रॉ कर सकते हैं विथ कोई सब अच्छी शेडिंग के साथ में, कलर पैटर्न के साथ में उसको ड्रॉ कर सकते हैं यूजिंग Raster Scan Display। और इसको यूज़ भी कर देते हैं हम हमारे ओल्ड वाले टीवी डिवाइसेस में। तो इसके एग्जांपल क्या क्या है? होम टेलीविज़न सेट में यूज़ करते हैं इसको इस Raster स्कैन डिस्प्ले में और प्रिंटर में भी यूज़ करते हैं। One by one line by line उसको प्रिंट करता है। तो अगर कोई simple black and white system use करते हैं Raster स्कैन डिस्प्ले में तो वहाँ पे क्या करेगा? वन बाय वन वो स्वैप करेगा और जहाँ पे उसे इमेज ड्रॉ करना है सपोज़ इस एरिया में तो जहाँ इमेज ड्रॉ करना है यहाँ पे यहाँ पे तो उसी पार्ट को वो वहाँ पे electron beam को फिर उसको इंटेंसिटी बढ़ाएगा और वहाँ पे वो इमेज ड्रॉ करेगा। एक वाइट स्पॉट क्रिएट होगा। तो सपोज़ अगर मुझे कोई ट्रायंगल ड्रॉ करना है इस तरह से Raster स्कैन सिस्टम में तो क्या करेगा? फ़र्स्ट यहाँ पे पूरा स्वैप करेंगे स्वैप करेंगे, बाद में यहाँ उसको पॉइंट मिल गया जहाँ पे करना था यूजिंग फ्रेम बफर तो यहाँ पे इंटेंसिटी बढ़ा देंगे तो यहाँ पे स्पॉट क्रिएट हो गया, फिर और नीचे आएगा, और नीचे आएगा, फिर यहाँ पर करेगा, फिर यहाँ पे इंटेंसिटी मिलेगी, फिर यहाँ मिल गया, इस तरह से वो पूरी इमेज ड्रॉ करेगा इस तरह से, पूरी लाइन को स्वैप करके। तो जहाँ पे ड्रॉ करना है वहाँ पे वन, वहाँ पे इंटेंसिटी वन ऑन कर देगा और जहाँ पे ड्रॉ नहीं करना वहाँ पे ज़ीरो रहेगा, मतलब ऑफ रहेगा। तो जो ब्लैक एंड वाइट सिस्टम में जहाँ पे सिंपल बात है कि वन बीट पर पिक्सल रहने वाला है, क्योंकि वहाँ पे ज़ीरो वन ही रहने वाला है, तो उसे हम कहते हैं बीट मैप। आपने नाम सुना होगा बीट मैप इमेज, मीन्स वहाँ पे सिर्फ ब्लैक एंड वाइट रहता है, मीन्स ज़ीरो और वन ही उसमें रहता है, उसमें कलर नहीं रहता है। अब जैसे आपने सुना होगा कि अब जैसी आपने सुना होगा हर्ट्ज़ कि 80 हर्ट्ज़ का है, 60 हर्ट्ज़ का है, तो हर्ट्ज़ एक्चुअली है क्या? तो आप जब इस पॉइंट से स्टार्ट करते हो और इस पॉइंट से जब आप स्क्रैप करने के बाद में, स्वीप करने के बाद में आप यहाँ पहुँचते हो, तो दोबारा से आप इस पॉइंट पे रिटर्न आते हो। तो क्या होता है कि आप एक सेकेंड में ये कितने बार यहाँ से यहाँ पहुँच रहा है, इसे कहते हैं हम हर्ट्ज़ में फ्रीक्वेंसी। तो क्या होता है, एक सेकेंड में 60 टू 80 टाइम ये स्वाइप करता है, मीन्स एक सेकेंड में यहाँ से यहाँ वो 80 टाइम्स आता है, 60 टाइम आता है, जो डिपेंड करता है मॉनिटर की स्पीड के ऊपर। तो अगर कोई बोलता है 60 हर्ट्ज है, मीन्स एक सेकेंड में इस पॉइंट से इस पॉइंट जब आता है लाइन से और दोबारा यहाँ पे जाता है, तो 60 टाइम वो इस इमेज को बार बार इस पॉइंट से इस पॉइंट वो लाइन को स्वेप स्वेप करके नीचे आता है और ऊपर जाता है। ठीक है, तो ये आपको समझ गया फ्रेम मतलब क्या होता है कि एक सेकेंड में कितने बार वो रिट्रेस कर रहा है, कितने बार वापस जाके दोबारा नीचे, ऊपर से नीचे आ रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, इसे कहा गया है रिफ्रेशिंग। तो यहाँ पे फर्स्ट दिया है हॉरिजॉन्टल रिट्रेस, मीन्स अगर आप यहाँ पर हो और यहाँ से आप यहाँ पहुँच गए, फिर दोबारा से आप यहाँ पे आ गए, तो इसे कहा गया है हॉरिजॉन्टल रिफ्रेश। मीन्स आपने लेफ्ट से राइट पहुँच गए, फिर आपको दोबारा राइट आना है, तो उसको कहा गया है हॉरिजॉन्टल रिट्रेस। सेम कंडीशन आप इस मॉनिटर के या इस स्क्रीन के बिल्कुल एंड में पहुँच गए हो और आप फिर यहाँ पे दोबारा आ रहे हो, तो इसे कहा गया है वर्टिकल रिट्रेस। ठीक है, सिंपल कंसेप्ट है। तो आप पॉइंट को नोट डाउन कर लेना, इजी है, आपको समझ में आ जाएगा एक बार इसको ओवरव्यू करेंगे तो।
नाउ नेक्स्ट है Random Scan Display. इसको हम वेक्टर डिस्प्ले भी कहते हैं। आपने सुना होगा वेक्टर क्या होता है, वेक्टर वर्ड सुना होगा, वेक्टर इमेजेस करके, लेकिन यहाँ एक्चुअली देखेंगे वेक्टर इमेज होती क्या है। तो Random Scan में क्या होता है कि जहाँ पे मुझे इमेज ड्रॉ करना है, मेरा इलेक्ट्रॉन का बीम बस उसी एरिया में ही हिट करेगा। जैसे यहाँ पे नोटिस करूँगे मुझे ट्रायंगल ड्रॉ करना था तो क्या करते हैं, अगर Raster Scan दिया तो मुझे वन बाय वन में इस स्क्रीन के ऊपर से ऐसे कुछ ड्रॉ करता, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे जहाँ पे ड्रॉ करने वाले हैं उसी पॉइंट में वो देखो electron beam को स्वीप कर रहा है और ट्रायंगल ड्रॉ कर रहा है, है ना। मतलब वो जहाँ पे जाना था, मतलब पूरी स्क्रीन को उसने स्वाइप नहीं किया है, बस उसी पार्ट को उसने वो फोकस किया है और वही उसने ड्रॉ किया है। तो इसे कहा गया है Random Scan, मतलब रैंडमली वो कहीं भी वो इमेज ड्रॉ कर सकता है। अब इतना ईजी है तो इसका इनको नुकसान भी हो सकता है, देखते हैं इसका नुकसान क्या है। तो ये Random Scan जिसे आप एग्जाम्पल दिया है, देखते हैं आगे उसका नुकसान क्या है, इसके ड्रॉबैक क्या है। पेन प्लॉटर इसका एग्जाम्पल दिया है, हार्ड कॉपी डिवाइस इसका एग्जाम्पल दिया हुआ है। तो इसका देखो ये क्या करता है Random Scan में कि ये रिफ्रेश रेट डिपेंड करता है कि उसको नंबर ऑफ लाइंस, आप इसको बोल सकते हो कि वेक्टर डिस्प्ले डिवाइस मतलब कि सिर्फ लाइन जनरेटन, लाइन जनरेट करता है, वेक्टर में सिर्फ लाइन रहेगा। मीन्स अगर आपको कोई इमेज ड्रॉ करना है तो लाइन के फॉर्म में ही ड्रॉ होगा। तो इसका मीनिंग क्या होगा कि अगर आपको कोई रियलिस्टिक इमेज बनाना है, जैसे मुझे किसी ह्यूमन का फेस बनाना है, मुझे कोई नेचर का व्यू बनाना है, तो इससे ड्रॉ नहीं हो सकता कि लाइन से आप कितना ड्रॉ कर पाओगे, तो वहाँ पे रियलिस्टिक इमेज नहीं बनती है। तो इसलिए क्योंकि यहाँ पे लाइंस यूज़ किया जाता है। तो अब इसको अगर अब जैसे हमारा रिफ्रेश किया जिसमें हमारा Raster Scan Display में भी था, सेम यहाँ पे कंसेप्ट ऐसा ही है कि अगर मुझे उस इमेज की डेफिनेशन को स्टोर करना है मेमोरी में, उस मेमोरी को कहा गया है रिफ्रेश डिस्प्ले फाइल और रिफ्रेश बफर। ठीक है, तो करता क्या है, जैसे एग्जांपल मुझे मेरी स्क्रीन में, अब ये एक्चुअली काम कैसे करता है देख लेते हैं। मेरी स्क्रीन में मुझे ड्रॉ करना है, सपोज मुझे एक ट्रायंगल ड्रॉ करना है इस तरह से। तो क्या करता है ये ट्रायंगल की, जैसे यहाँ पे एक लाइन, फर्स्ट लाइन ये हो गई, सेकेंड लाइन ये और थर्ड लाइन ये, तो तीनों लाइन की डेफिनेशन हमारे रिफ्रेश बफर में सेव कर लेगा। उसके बाद क्या करेगा वो, फर्स्ट लाइन उसका एक्स पोजीशन क्या है, उसका वाई पोजीशन क्या है, उसको ड्रॉ कर लेगा। ये फर्स्ट लाइन ड्रॉ हो गई। उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट लाइन का फर्स्ट पोजीशन क्या है, लास्ट पोजीशन क्या है, मैंने एक्स वाई पोजीशन, उसको ड्रॉ करेगा। फिर थर्ड लाइन का सेम कंसेप्ट करके यहाँ पे उसको ड्रॉ करेगा। इस तरह से ड्रॉ करेगा लाइन बाय लाइन। फिर क्या करें, जैसे हम रिफ्रेश CRT, जैसे हम Raster में होता है कि अगर आप 60 हर्ट्ज़ का है तो इसी लाइन को बार बार वो 60 टाइम ड्रॉ करेगा हमारे स्क्रीन के ऊपर। अगर 80 हर्ट्ज़ है तो 80 टाइम ड्रॉ करेगा पर सेकेंड में। तो क्या करता है वो साइकिल करता है उस रिफ्रेश बफर के डेफिनेशन में। मीन्स अगर यहाँ पे तीन लाइन दिया है तो तीन लाइन को कंटिन्यू साइकिल करके वो 60 टू 80 हर्ट्ज़ के स्पीड से वो उसे बार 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 हर सेकेंड में ड्रॉ करता है।
ठीक है, इसी बाद में जितने भी कमांड, जैसे मान लो यहाँ पे वन टू थ्री कमांड है, फर्स्ट ये कमांड ड्रॉ करेंगे, फर्स्ट लाइन ड्रॉ करेंगे, सेकंड करेंगे, थर्ड करेंगे, फिर दोबारा वन करेंगे, टू करेंगे, थ्री करेंगे, इस स्पीड से। तो Random Scan System एक लाइन ड्राइंग एप्लीकेशन है, इसलिए इससे रियलिस्टिक डिस्प्ले हम ड्रॉ नहीं कर सकते। जैसे मैंने एक्सप्लेन किया है कि लाइन से आप कौन से ने कितने अच्छे एक ह्यूमन का फेस ड्रॉ करना है तो कैसे कर पाऊँगे, इससे अच्छे से नहीं बनेगा, इसलिए रियलिस्टिक इमेज इससे नहीं बनती है। लेकिन इसमें प्रॉफिट, इसमें एडवांटेज क्या है कि आप हाई रिजोल्यूशन इमेज आप ड्रॉ कर सकते हो। जैसे अगर आपने अगर किसी को फोटोशॉप अगर यूज़ किया होगा तो एस वी जी इमेज करके होती है, है ना। तो एस वी जी में साइज में बहुत छोटी होती है, लेकिन उसकी अगर आप उसको जितना भी स्ट्रेच करना चाहो, आप उसको जितना बढ़ाना चाहो बढ़ जाती है फोटोशॉप में। लेकिन अगर सेम अगर आपने जे पी जी में यूज़ किया है तो आप उसको अगर स्ट्रेच करने जाओ, अगर उसको बड़ी स्क्रीन में करने जाओ तो वो उसको मतलब उसके पिक्सल फेड हो जाती है, उसको हम नेचुरली हम फट जाता बोलते हैं, इमेज को हम इमेज फट जाती है बोलते हैं। लेकिन एस वी जी में ऐसा नहीं होता, क्योंकि वो वेक्टर डिस्प्ले डिवाइस होता है और वो लाइन से लाइन, उसमें लाइन रहते हैं बहुत सारे, ठीक है। तो ये हमारा पढ़ लिया हमने Raster Scan Display और Random Scan Display. तो आपके लिए होमवर्क यह है कि दोनों का डिफरेंस निकालो कि दोनों में डिफरेंस क्या है। जैसे एग्जांपल मैं बताता हूँ कि फर्स्ट डिफरेंस उसका कि मेमोरी का रास्टर, मेमोरी का स्टोर होती है रिफ्रेश बफर में, फ्रेम बफर में, ठीक है। नेक्स्ट उसका फिर डिफरेंस क्या रहेगा कि वो रियलिस्टिक में ड्रॉ करता है Raster Scan Display और Random Scan Display रियलिस्टिक में ड्रॉ नहीं कर सकता। इसके बाद में आप बोलोगे कि Raster Scan Display scalar image draw करता है और Random Scan System vector image draw करता है। ऐसे आप उसके पाँच छः पॉइंट निकाल लोगे इसका, और उसको फिर एग्जाम में आता ही है difference between Raster Scan Display और Random Scan Display, दो मार्क के लिए ढाई मार्क के लिए अगर ये आ सकता है तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ठीक है, इसके जो भी आपके क्वेश्चंस रहेंगे आप कमेंट में पूछ सकते हो, या फिर जो भी हम नेक्स्ट लेक्चर लेने वाले आप वहाँ पूछ लेना, ठीक है।